चाचा चौधरी और दो ठक एक दिन चाचा चौधरी और साबू कहीं जा रहेते चाचा जी ये बोरी काफी भारी लगती है हाँ भई साबू भारी है तबी तो तुम्हें उठाने को दी है पीछे पीछे चले आओ थोड़ी दूरी पर नामी ठक चकन और धकन चकन गुड के बोरी उठाए मैं काफी ठक गया हूँ थोड़ी देर इसे यहां रख कर दम ताजा कर ले तभी उनकी नजर चाचा चौधरी और साबू पर पड़ती है धकन साबू चीनी की बोरी ले जा रहा है क्यों ना हम उसे हत्या ले चीनी गुड से काफी महंगी है ठीक है मैं उन्हें यहां लाता हूँ तू पीछे से वो बोरी लेकर चमपत हो जाना धकन चाचा चौधरी की और दोड़ पड़ता है चाचा जी रुको अरे ठकन क्या कोई मेरे साथ चाल चलने आया है नहीं चाचा जी मैंने ठगी बाजी छोड़ दी है मैं आपको एक तोफा देना चाता हूँ यह बोरी यहीं रखिए और चल कर ले लीजिए यह गुड की बोरी स्विकार करके मुझ पे ऐसान कीजिए उधर छकन बोरी को उठा लेता है बापरे है, बड़ी भारी है, मेरी तो कमर ही तूट गई इधर चाचा चौधरी और साबू साबू, चलो, चले बोरी वाली जगाय पर पहुँच कर है, चाचा जी, हमारी बोरी इधर छकन और धकन शाबाश, मेरे पठे चला चल आज हमने अच्छा दाओ मारा है, सुरक्षित जगाय पर पहुँच कर आओ, इसे खोले बोरी खोलते ही है, रेत जब रेत डालने के लिए हमें और कुछ नहीं मिला तो हमने खाली चीनी की बोरी में वो भदली है, वा, गुड़ हमें सुरक्षित